bagon mein bahar hai,
है।
कलियों पे निखार
शायद ही कोई ऐसा संगीत प्रेमी हो जिसने यह गाना सुना नहीं हो, और शायद ही ऐसा कोई सिनेमा प्रेमी हो जिसने सिनेमा के पर्दे पर इस गाने को नहीं देखा हो।
को इकरार है,
हाँ है।
फिर भी इन
पर्दे के पीछे यह गाना गाया था Mohammed Rafi और lata mangeshkar ने, लेकिन सिनेमा के पर्दे पर इस गाने को गाया था युवा नटखट राजेश खन्ना और प्यारी सी चुलबुली फरीदा जलाल ने।
तुमको मुझसे प्यार है।
ना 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 ना, नहीं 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 नहीं।
आपने 1976 में रिलीज हुई फिल्म तकदीर का यह गाना अवश्य सुना होगा। भारत भूषण पर फिल्माए गए इस गाने को गाया था Mohammed Rafi और lata mangeshkar ने।
जब जब बहार आई और फूल
इस गाने में भारत भूषण की गोद में फूल सी दिखने वाली बच्ची को आपने पहचाना? अगर नहीं तो हम बता देते हैं, वह फरीदा जलाल हैं।
और फूल मुस्कुराए मुझे तुम।
और जब यह फिल्म रिलीज हुई थी तब हर कोई यह जानने को आतुर हो उठा था कि यह प्यारी सी कली कौन है। इस प्यारी सी एक्ट्रेस को आपने बड़े पर्दे पर कई किरदारों में देखा है, कभी प्रेमिका, कभी बहन, कभी माँ और कभी दादी नानी बनकर उन्होंने सबको अपने अभिनय से अपना दीवाना बनाया।
नहीं मैं नहीं देख सकता तुझे रोते हुए, नहीं मैं नहीं देख।
इस वीडियो में मैं आपकी दोस्त और होस्ट स्तुति उसी अभिनेत्री के कैरियर और जीवन के बारे में खास जानकारियां देने जा रही हूं, तो आप बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, 14 मार्च उन्नीस सौ उनचास में जन्मी फरीदा जलाल ने साल 1976 में अपने अभिनय करियर की शुरुआत की। 200 से अधिक फिल्मों में काम कर चुकी फरीदा जलाल ने फिल्मों में एंट्री की 60 के दशक में रियलिटी शोज के जरिए। इस टैलेंट हंट में उन्होंने राजेश खन्ना के साथ भाग लिया और जीती भी थी। फिल्म फेयर माधुरी के इस इवेंट में फरीदा जलाल को हीरोइन और राजेश खन्ना को हीरो के रूप में पहला स्थान मिला था। इसी आयोजन में ताराचंद बड़जात्या भी मौजूद थे। उन्होंने फरीदा जलाल को देखते ही फिल्म तकदीर ऑफर कर दी, जो 1976 में रिलीज हुई। इस फिल्म में वह भारत भूषण और शालिनी की बेटी बनी।
गुड़िया चाहे ना लाना, पप्पा जल्दी आ जाना।
बाद में फरीदा जलाल राजेश खन्ना की हीरोइन भी बनी। दरअसल जब शक्ति सामंत आराधना फिल्म बना रहे थे तो उसमें राजेश खन्ना के दो रोल थे। राजेश खन्ना के पहले रोल की प्रेमिका के लिए तो शर्मिला टैगोर मिल चुकी थी, लेकिन उनके बिंदास बेटे के रोल की प्रेमिका के लिए एक ऐसी लड़की की तलाश की जा रही थी जो हंसमुख और चुलबुली हो। फिर यह तलाश फरीदा जलाल पर जाकर खत्म हुई। इस रोल के लिए भला फरीदा जलाल से बढ़िया कौन हो सकती थी? उसी फिल्म में राजेश खन्ना और फरीदा जलाल पर फिल्माया गया एक गाना काफी लोकप्रिय हुआ।
ना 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 ना।
उसके बाद आई फिल्म बहारों की मंजिल में वह meenakumar की बेटी नलिनी बनी थी, लेकिन यह फिल्म आई और चली गई। ना किसी ने इस फिल्म को नोटिस किया और ना ही फरीदा को। उसके बाद उन्हें 1970 की फिल्म गोपी में साइड रोल मिला, लेकिन इस फिल्म में अपने रोल के लिए उन्होंने कोई छानबीन नहीं की, कोई जानकारी भी नहीं ली। वह तो बस इस बात से खुश थी कि इस फिल्म में वह अभिनय सम्राट dilip kumar की बहन बनेंगी। लेकिन dilip kumar की बहन बनने की कीमत उनको इस तरह चुकानी पड़ेगी, उन्होंने ऐसा कभी नहीं सोचा था। दरअसल इस फिल्म के बाद उन्हें जो भी फिल्में मिलती उसमें उनको बहन का रोल ही ऑफर होता। साल 1971 की फिल्म पारस में भी वह संजीव कुमार की बहन बनी।
गई पांच फुट की छोरी देखो छह फुट का छोरा लुटके ले गई। पांच फुट की।
लेकिन इस फिल्म में उन्होंने बहन का रोल यूं ही स्वीकार नहीं किया। उन्होंने अपने रोल को लेकर काफी छानबीन की और जब पूरी तरह से आश्वस्त हो गईं कि नायिका राखी तो बस पेड़ों के इर्द गिर्द नाचने और झरने के नीचे नहाने के लिए है, कहानी तो भाई और बहन के इर्द गिर्द ही घूमती है, तब उन्होंने यह फिल्म साइन की। इस फिल्म में उनके ऑपोजिट थे कॉमेडी किंग महमूद। ऐसे में फरीदा के लिए कॉमेडी का स्कोप भी बन गया। इसका परिणाम यह हुआ कि उस साल का best supporting एक्ट्रेस Filmfare award उनकी झोली में गिरा। इतनी कम उम्र में कुछ ही फिल्मों में काम करके इस अवार्ड का मिलना मायने रखता था और इससे यह भी साबित हो गया कि इस एक्ट्रेस में जन्मजात टैलेंट है। शायद इसीलिए राज कपूर साहब को जब फिल्म बॉबी में निक्की के छोटे से रोल के लिए एक ऐसी प्यारी लड़की की जरूरत थी जो बड़ी तो है मगर मानसिक रूप से बच्ची है, तो उन्होंने फरीदा से संपर्क किया। आपको याद होगा कि इस रोल में फरीदा ने सबका दिल जीत लिया था। तब राज साहब ने खुश होकर फरीदा से कहा था, अब तुम आर के Films का परमानेंट हिस्सा हो। उन्होंने अपना वादा याद रखा और फिल्म हिना के लिए फरीदा को बीवी गुल का किरदार दिया, जो एक्सीडेंट से याददाश्त खोने के कारण बॉर्डर क्रॉस कर गए ऋषि कपूर का इलाज करती है। मगर अफसोस की बात यह है कि राज साहब अपने जीते जी हिना पूरी नहीं कर पाए और उन्नीस में उनका देहांत हो गया। तब उनके बेटे रणधीर कपूर ने यह फिल्म पूरी की। इस फिल्म में भी फरीदा ने अपने अभिनय से सबको मंत्रमुग्ध कर दिया और उन्नीस सौ बानवे में एक बार फिर बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का फिल्म फेयर अवार्ड जीता। खैर, फिल्म बॉबी के बाद फरीदा समझ चुकी थी कि बहन बनना उनकी मजबूरी है और इसका उन्हें कोई मलाल भी नहीं था, बल्कि उन्होंने इसे अपना एक लक्ष्य बना लिया कि बहन के किरदार को इस ऊंचाई तक पहुंचाना है जहां अब तक कोई बहन नहीं पहुंच पाई और जो नायिका से किसी भी सूरत में उन्नीस ना हो। प्रेम जी की 1974 की फिल्म मजबूर में भी वह अमिताभ बच्चन की अपंग बहन बनी। इस फिल्म में उन पर फिल्माया गया यह गाना काफी लोकप्रिय हुआ था, देख सकता हूँ मैं कुछ भी होते हुए, नहीं मैं नहीं देख सकता तुम्हें रोते हुए।
देख सकता हूँ मैं कुछ भी होते हुए, नहीं मैं नहीं देख सकता तुझे रो।
इस फिल्म में उनका रोल नायिका परवीन बॉबी से किसी भी तरह कमतर नहीं था। इस फिल्म के लिए वह फिल्म फेयर अवार्ड में भी नॉमिनेट हुई, लेकिन उसके बाद उन्हें लगने लगा कि अब उनके लिए करने के लिए कुछ खास नहीं बचा है, क्योंकि हर फिल्म में बहन के किरदार जोरदार तो नहीं हो सकते थे। उनके पास फिल्मों के ऑफर आना भी कम हो गए थे। लेकिन 1974 की फिल्म जीवन रेखा से उनकी जिंदगी में एक बड़ा बदलाव आया। इस फिल्म में इनके हीरो तबरेज थे। यह फिल्म तो नहीं चली, लेकिन तबरेज इनके दिल में बस गए और दोनों ने शादी कर ली। उसके बाद फरीदा बैंगलोर चली गईं, जहां तबरेज की साबुन फैक्ट्री थी। इस बीच जब भी कोई अच्छी फिल्म मिलती तो वो मुंबई चली जाती। इसी बीच उन्हें एक दिन श्याम बेनेगल का ऑफर मिला मम्मो के लिए,
इस दफे कोई माई का लाल महमूदा बेगम को हथकड़ी लगाकर सरहद पार नहीं कराएगा।
लेकिन इसमें अब वो बहन से दादी बन जाती हैं। विभाजन की त्रासदी पर बनी यह फिल्म उन्नीस सौ चौरानबे में रिलीज हुई थी। इस फिल्म को बेस्ट फीचर फिल्म का नेशनल अवार्ड मिला और फरीदा को फिल्म फेयर का बेस्ट एक्ट्रेस का क्रिटिक अवार्ड। यश चोपड़ा की उन्नीस सौ पचानवे की फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे की लाजवंती यानी लाजो के किरदार में एक बार फिर उन्होंने अपनी काबिलियत साबित कर दी।
ओह, तो ये सब एक सुंदर दुल्हन के लिए हो रहा है।
और क्या, आजकल अच्छी दुल्हन सिर्फ किस्मत वालों को मिलती है माँ जी।
कैसी दुल्हन चाहिए तुम्हें?
इस फिल्म में वह बेटी काजोल से कहती हैं, जो मैं नहीं कर पाई वो तू करेगी, तुझे मेरी तरह कमजोर नहीं बनना है। इस ब्लॉकबस्टर फिल्म को कई फिल्म फेयर अवार्ड मिले, जिसमें बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड फरीदा के नाम ही रहा। फरीदा ने 200 से अधिक फिल्में की हैं, जिसमें उन्होंने नायिका के कम, बहन और मां के किरदार ज्यादा किए। वैसे तो उनकी हर फिल्म में उनके अभिनय को पसंद किया गया, लेकिन वह सबसे ज्यादा चर्चित रहीं अपने निभाए मां के किरदारों के लिए। उन्होंने उन्नीस में आई फिल्म गर्दिश में पहली बार मां का किरदार निभाया था। फिल्म में जैकी श्रॉफ की मां की भूमिका निभाते हुए उन्होंने सबका दिल जीत लिया था। इसके बाद उन्होंने उन्नीस सौ चौरानबे में आई फिल्म दुलारा में गोविंदा, उन्नीस सौ चौरानबे में ही आई फिल्म लाडला में अनिल कपूर, उन्नीस सौ चौरानबे में ही आई फिल्म क्रांतिवीर में नाना पाटेकर, उन्नीस सौ पंचानबे में आई वीर गति में सलमान खान, उन्नीस सौ पंचानबे में आई चर्चित फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे में काजोल, उन्नीस सौ छियानबे में आई दिल जले और सनी देओल सहित कई फिल्मों में बड़े-बड़े अभिनेता और अभिनेत्रियों की मां का किरदार निभाया और लोगों के दिलों में मां के रूप में बस गईं। एक मां के किरदार में फरीदा जलाल को अंतिम बार जवानी जानेमन में देखा गया था, जो 2020 में रिलीज हुई और इस फिल्म में वह सैफ अली खान की मां बनी थी। इस तरह उन्होंने लगभग 30 फिल्मों में मां का किरदार निभाया। फिल्मों के अलावा टीवी जगत में भी फरीदा ने अपनी खास पहचान बनाई है। उन्होंने ये जो है जिंदगी, देख भाई देख, जीजी और जूजू तथा शरारत जैसे धारावाहिकों में अपने अभिनय का जादू चलाया। 2017 में सोशल मीडिया पर उनके स्वर्गवास होने की खबर उड़ी। तेजी से यह खबर वायरल होने लगी। इतना ही नहीं, फरीदा जलाल की एक तस्वीर भी वायरल हुई जिसमें लिखा था आर आई पी फरीदा जलाल उन्नीस सौ उनचास से 2017। फरीदा जलाल ने इस खबर को अफवाह बताते हुए कहा था कि मैं नहीं जानती यह अफवाह कहां से फैली। पहले तो मैं यह सुनकर सिर्फ हंसी, लेकिन इसके बाद करीब 30 मिनट तक मेरा फोन लगातार बजता रहा। हर कोई मेरी सेहत के बारे में जानना चाहता था। ये काफी तकलीफ देह था। छिहत्तर साल की उम्र में वह पूरी तरह से फिट हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। फरीदा जलाल के बारे में अगर कोई और जानकारी है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। अगले वीडियो में मैं फिर फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों से जुड़ी कोई नई कहानी या जानकारी लेकर हाजिर हो जाऊंगी। तब तक के लिए नमस्कार। फिर फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों से जुड़ी कोई नई कहानी या जानकारी लेकर हाजिर हो जाऊंगी। तब तक के लिए नमस्कार।